बताइए कि पढ़ने में किस तरह के छात्र रहे? आप एवरेज रहे या टॉपर रहे?
नहीं नहीं कुछ नहीं टॉप एवरेज से भी बिलो एवरेज थे।
<laughs> जी जी।
टॉपर की बात ही छोड़िए। स्टैंडर्ड जो होता है वो सीजीएल का हल्का सा बढ़ा रहता है वो भी मेंस का।
जी जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
और ये वैसे तो सी एच एस एल भी अच्छा खासा एग्ज़ाम लेता है इतना हल्का भी नहीं रहता उसका। हाँ एस एस सी ऐसा एग्ज़ाम है कि आप हर एग्ज़ाम लगभग हर एग्ज़ाम आप दे सकते हैं क्योंकि उसमें जो इंग्लिश मैथ जीएस रीजनिंग ये सब आपको कवर कर लेता है। तो एक्स्ट्रा में आपको जो भी एग्ज़ाम देना है बस जो भी एक्स्ट्रा चीज़ जैसे मान लीजिए हम यूपी का कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं तो मैथ और इंग्लिश सब कुछ हमारा है बना एसएससी बना हुआ है। बस हमको एक्स्ट्रा में हिंदी पढ़ना रहता है उत्तर प्रदेश की कोई भी चीज़ें रहती है वो पढ़नी रहती है बस यही सब रहता है और बल्कि सारा खेल एसएससी का ही।
नमस्कार दोस्तों, Ayodhya Darpan में आपका स्वागत है। एक बार फिर आ गया हूँ प्रतियोगी छात्र के बीच में। हमारे साथ बैठे हैं सुमित पाठक जी। सुमित पाठक जी का चयन संचार मंत्रालय में पोस्टल असिस्टेंट पर CHSL 2020 के थ्रू इनका हुआ सिलेक्शन। अभी आपकी शुरुआत है, अभी बहुत दूर तक आपको जाना है। सबसे पहले ढेर सारी शुभकामनाएं पाठक जी आपको।
Thank you sir thank you sir.
आप अपना एक पारिवारिक परिवेश के बारे में बता दीजिए, एजुकेशनल जर्नी अपनी दोनों में एक में कर दीजिए।
परिवार का तो आ, बहुत जैसे नॉर्मल परिवार रहता है वैसे ही रहते हैं। हमारी अभी गार्जियन के तौर पे मम्मी ही है सिर्फ पापा है नहीं। और पढ़ाई का कोई बहुत ख़ास वो नहीं था क्योंकि परिवार में हमारा जो था वो बहुत ही छोटा था बहुत ही ज़्यादा वो कुछ नहीं कर पाते थे। मम्मी क्योंकि देख रेख समय करती थी तो पढ़ाई का ज़्यादा अच्छा अप्रोच नहीं था तो धीरे धीरे हम लोग ज़्यादातर मेरा मेरे यहाँ बिजनेस का बहुत ज़्यादा जी मेडिकल स्टोर है हमारे यहाँ अब तो एजेंसी भी हैं और तो वही सब था तो पढ़ाई में कोई ख़ास रुचि नहीं थी।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो सिचुएशन अनुसार जब कुछ आगे ये हुआ कि नहीं कुछ और करना है तभी कुछ काम चल पाएगा तो पढ़ाई में धीरे धीरे आगे बढ़ने की कोशिश की तो फिर ये आया कि एसएससी एक माध्यम है जो अच्छे से आपको कुछ बना सकता है। फिर हम 2016 के लास्ट में लगभग हमारे यहाँ बिलारी मार्केट में एक कोचिंग है तो वहाँ पे ऐसे नॉर्मली पढ़ने गए थे वहाँ पे सिस्टर हमारी पढ़ती थी तो हमको बुलाई कि आओ देखो यहाँ पे एसएससी की तैयारी करवाते तो हमको कुछ पता नहीं था कि एसएससी क्या होता है। तो बताई कि ऐसे ऐसे कोचिंग होती है तैयारी करवाता है तो हम कहे ठीक है चलो देख लेते हैं। तो वहाँ गए तो कुछ भी नहीं आता था हमको कि कैसे मैथ होता है कैसे क्या होता है गुणा कैसे किया जाता है ये कुछ भी नहीं पता था। तो फिर वहाँ पे आए तो वहाँ पे पढ़ना शुरू किए तो फिर धीरे धीरे उसमें इंटरेस्ट आने लगा कि नहीं ये, ये कुछ है बहुत अच्छा है इसमें हो जाए कुछ ना कुछ होगा। फिर करते करते वहाँ पे हम लोग पढ़ते रहे तो मैथ ही स्टार्ट किए तो वहाँ पढ़ना वहाँ ज़्यादातर मैथ पे फोकस करवाते थे तो वहाँ पे मैथ लगाने में फिर इंटरेस्ट आने लगा कि हाँ ये लग रहा है धीरे धीरे। तो वहाँ फिर ये लगभग एक साल वहाँ पे पढ़े थे। फिर वहीं के सर थे हमारे रंजीत सर थे जो आज हम यहाँ पे पहुँचे हैं ज़्यादातर उनका ही योगदान है हम हम लोग के बीच में। तो फिर वही हमको यहाँ पे बताया कि आप आइए यहाँ पे पढ़िए तैयारी करिए आपको आगे बढ़ने के लिए।
फिर वो यहाँ पर हमको भेजे और फिर यहाँ दिशा में तैयारी चालू।
तो मेन मोटिवेशन किसका मानते हैं आप अपनी लाइफ में?
मेन मोड अगर हम जो आज बने हुए हैं कुछ एसएससी के थ्रू और जो एसएससी में लाने का जो काम किए हैं हमको वही रंजीत सर हैं, वही कि उसके बाद तो सारा खेल फिर यहाँ से शुरू ही हो गया था। हमारे यहाँ दिशा के जितने भी सर हैं इन सब का बहुत अच्छा रोल है।
नहीं तो आपने कहाँ शुरुआत जो एजुकेशन आपकी हुई, कहाँ से हुई, कैसे हुई आपकी?
एजुकेशन में कोई वो नहीं था खास, इंटर हमारा वहीं हमारे मार्केट से ही हुआ था और भी जितनी पढ़ाइयाँ सब कुछ हुई थी। उसके बाद ग्रेजुएशन भी था तो कोई प्राइमरी के हमारे यहाँ एक छोटा सा कॉलेज था, छोटा सा स्कूल था टैलेंट के नाम से, वहीं पे छोटी पढ़ाई एट तक हुई थी।
नहीं, प्राइमरी एजुकेशन की बात बताइए। अच्छा अच्छा अच्छा, जी जी जी। हम्म।
उसके ग्रेजुएशन भी कोई खास नहीं था क्योंकि जो फैमिली बैकग्राउंड बहुत खास नहीं था, तो कुछ ना कुछ करने के लिए तो हम लगभग इंटर के बाद से ही जॉब शुरू कर दी थी, मतलब एमआर का काम कर रहे थे।
अच्छा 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 अच्छा।
हाँ, तो एमआर काम कर रहे थे, फिर पढ़ाई भी जब शुरू की तब भी कर रहे थे। तो नहीं नहीं, वो कुछ नहीं था, ऐसा ऐसा कुछ नहीं था उसमें, कुछ नहीं, बस ये था समझ लेते थे, हल्का हल्का बोल लेते थे बस, और कुछ नहीं था।
अंग्रेजी तो ठीक ही रही होगी इसका मतलब। हम्म? हाँ? जी जी जी। हाँ हाँ।
तो वहाँ पे फिर क्योंकि नीड थी हमको पैसे की, तो हम लोग जॉब, भैया भी दुकान करते थे, हम जॉब करते थे।
हाँ।
फिर धीरे धीरे ये हुआ कि नहीं अब करना है कुछ, तो फिर एसएससी में आ गए।
अच्छा अच्छा, तो ये कैसे दिशा की तरफ कैसे मुखातिब हो गए फिर आप?
वहीं जहाँ हम कोचिंग कर रहे थे वहीं सर हमको सजेस्ट किए कि अ, अगर कुछ और अच्छा करना है आगे बढ़कर तो दिशा की तरफ जाना पड़ेगा, क्योंकि उस समय बहुत अच्छे से दिशा चले। तो आए यहाँ एंट्रेंस दिए तो एंट्रेंस में हो गया था, फिर एडमिशन मिल गया तो पढ़ते चले गए। फिर अच्छे टीचर और फिर उसके बाद सर का भी, अखिल सर का, शमसी सर का, सबका बहुत अच्छा योगदान रहा।
हम्म, चलो ठीक।
जी।
ये बताइए कि पढ़ने में किस तरह के छात्र रहे आप, एवरेज रहे या टॉपर रहे?
नहीं नहीं, कुछ नहीं, टॉप एवरेज से भी बिलो एवरेज थे, टॉपर की बात ही छोड़िए।
<laughs> जी जी।
कोई मेन मैटर ये करता है ना कि जब आप, आपका, आपके फैमिली में कोई ऐसा हो कि पढ़ाने के लिए आगे बढ़ाए। हमारे यहाँ ऐसे कुछ नहीं था कि पढ़ने पढ़ाई में कोई, क्योंकि सारा परिवार जितने हमारे हमारे फादर चार भाई थे, तो वो लोग भी बिजनेस का ही अप्रोच रखते थे ज़्यादातर। और उसके बाद हाँ हाँ, ये पूरे परिवार में हम ही कोई जो एक गवर्नमेंट जॉब मिली है।
एक आप ही नौकरी की तरफ आए। हम्म। हम्म।
और उसके बाद मेरे भाई, हम तीन भाई हैं, एक सिस्टर्स हैं। बड़े भैया भी दुकान ही करते थे, क्योंकि पापा जब हमारे ख़त्म हो गए थे नाइनटीन नाइन्टी एट में, तो फिर उसके बाद परिवार में कोई वो सपोर्ट भी नहीं था, बल्कि सब परिवार एंटी थे।
हम्म।
तो भैया आठ साल, लगभग आठ दस साल के थे तब से वो दुकान पे बैठने लगे थे। तो धीरे धीरे मतलब गार्जियन के तौर पे वही हमारे सब कुछ हम घर में वही, तो इसीलिए कुछ ज़्यादा खास सपोर्ट नहीं था पढ़ाई का, खुद से जो करना था।
अच्छा अच्छा अच्छा। चलिए चलिए, अभी तो आपकी इनिशियल स्टेज है, अभी आपने पहली सफलता प्रा, पास प्राप्त किया है, इसके बाद आगे आप जाएंगे। आप ये बताइए कि बेस कितना काउंट करता है किसी प्रतियोगी छात्र के लिए?
बेस तो बहुत ज़्यादा काउंट करता है हमको, तो ये ये हमको लग चुका, क्योंकि अगर हमारा बेस बहुत अच्छा होता तो आज हम लगभग दो साल पहले ही जॉब पा चुके होते।
अच्छा अच्छा अच्छा।
लेकिन ये है कि ठीक है, ये सोचे कि ठीक है जो था वो था, लेकिन अगर आप कंपटीशन में आ गए हैं तो आप अगर नहीं, मान लीजिए आप ऐसा सिचुएशन है नहीं बना पाए कुछ नहीं, तो आप कंपटीशन के हिसाब से अपने आप को बना लीजिए।
जो जैसा पेपर आ रहा है, जैसे पढ़ा, क्या पढ़ना क्या, तो आप उस चीज़ को भी अच्छे से डेवलप कर सकते हैं। हाँ, लेकिन ये है कि बेस बहुत ज़रूरी है।
अच्छा ये बताइए आप C G L C H S L में तो सी एच एस एल में तो आप सक्स-, वो सफल हो ही गए हैं 2020 में, आप सी जी एल भी दे चुके हैं।
हाँ।
आप ये बताइए कि क्वेश्चन जो हो मिलता है से एस एस सी सी इसमें ग्रेजुएशन लेवल में और सी एच एस एल में, दोनों में डिफरेंस क्या होता है नेचर में?
नहीं, क्वेश्चन तो लगभग सेम ही रहते हैं, बल्कि बस थोड़ा सा स्टैंडर्ड जो होता है वो सीजीएल का हल्का सा बढ़ा रहता है, वो भी मेंस का।
जी जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
और ये वैसे तो सी एच एस एल भी अच्छा खासा एग्जाम लेता है, इतना हल्का भी नहीं रहता उसका।
हम्म, हम्म।
और अ, कोई ख़ास वो नहीं रहता है उसमें, बस ये है कि दोनों के लेवल लगभग बराबर ही रहते हैं।
अच्छा, और भी एग्जाम आपने दिया होगा तो आप क्या ये मानते हैं कि एसएससी की तैयारी जो करता है one day exam all over India सबके लिए इनफ है?
हाँ, एसएससी ऐसा एग्ज़ाम है कि आप हर एग्ज़ाम लगभग हर एग्ज़ाम आप दे सकते हैं, क्योंकि उसमें जो इंग्लिश, मैथ, जीएस, रीजनिंग ये सब आपको कवर कर लेता है।
हम्म,
तो एक्स्ट्रा में आपको जो भी एग्ज़ाम देना है, बस जो भी एक्स्ट्रा चीज़, जैसे मान लीजिए हम यूपी का कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं तो मैथ और इंग्लिश सब कुछ हमारा है बना, एसएससी बना हुआ है, बस हमको एक्स्ट्रा में हिंदी पढ़ना रहता है, उत्तर प्रदेश की कोई भी चीज़ें रहती है वो पढ़नी रहती है, बस यही सब रहता है।
हम्म।
और बल्कि सारा खेल एसएससी का ही है।
अच्छा, चारों सेक्शन जो है आपका, चार सेक्शन है आपका, जीएस है, मैथ है, रीजनिंग है और एक दूसरा क्या है, इंग्लिश है।
इंग्लिश।
चारों की अलग-अलग स्ट्रेटजी तैयारी की क्या बनाया था आपने?
मैथ की तो हम शुरुआत से ही पहले मैथ आर एस अग्रवाल ही पढ़े हैं, जितना पढ़े हैं लगभग जब हम शुरू किए तो आर आर एस अग्रवाल ही पढ़े थे, लगभग आठ से नौ बार उसको हम लगाए हैं। मैथ में वही हमारा बहुत अच्छा पॉइंट था। उसके बाद जब दिशा में आए तो यहाँ पे डीडी भैया थे, दुर्गेश भैया, इनका क्लास में जो पढ़ाते थे इनका नोट्स बनाते थे, उसको अच्छे से रिवाइज करते थे।
जी जी।
फिर वो आए नीरज मिश्रा आए, वो भी बहुत अच्छा पढ़ाते थे, उनका भी नोट्स रिवाइज। फिर सर का अ, ये फिर रोहन भैया आए, रोहन भैया की अच्छी नोट्स, ये सब ये सब बहुत फ़ायदा दिया। बल्कि बुक में तो हम लगभग एक ही बुक लगे, उसके राकेश यादव वो क्लास नोट्स था वो लगाए थे हम।
अच्छा, सी एच एस एल में जो जितने सेक्शन हैं सबसे अच्छे मार्क्स किसमें थे आपके?
हमारे मैथ में भी था अच्छा नंबर और रीजनिंग दोनों में लगभग एक में था फोर्टी एट पॉइंट फाइव, नहीं लगभग इतना था, और रीजनिंग भी ठीक था, बट इंग्लिश में थोड़ा सा कम था। इंग्लिश जो है वो थोड़ा सा कमज़ोर भाग है जी।
अच्छा अच्छा अच्छा, तैयारी में कब से शुरुआत कर देनी चाहिए तैयारी की, आपको कितना समय लगा यहाँ तक पहुँचने में आपको?
वही है कि हमको लगता है कि इंटर के बाद तो आपको तैयारी, अगर अगर जॉब लेने का एक आपके माइंड में सेटअप है कि तो आप इंटर के बाद आ जाइए। और समय तो वो आपके बैकग्राउंड के जो आपका बेस कैसा है, आपकी पढ़ाई कैसे हुई, वो मैटर करता है। तो कुछ बच्चे जो आते हैं वो एक साल दो साल में ही जॉब ले लेते हैं, कुछ लोगों को चार साल पाँच साल लग जाता है लगभग, तो वो भी मैटर करता है। और तैयारी हमको लगता है कि इंटर के बाद से शुरू कर देनी चाहिए।
अच्छा, ये नोट्स आपने जो कोचिंग ने प्रोवाइड किया था उसी नोट्स को आपने पढ़ा कि अपनी तरफ से बनाया था आपने?
नहीं नहीं, जो क्लास में पढ़ाया जाता था वही नोट्स बनाते थे, फिर उसमें जो भी हमको लगता था एक्स्ट्रा अपना डालना रहता उसको हम उसमें लिख लेते थे।
और नहीं यही हमारा क्लास नोट्स ही रहता था ज़्यादातर, एक्स्ट्रा में हाँ।
अच्छा, ज़्यादा अच्छा अच्छा। मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट की क्या इंपॉर्टेंस है आपकी लाइफ में?
मॉक टेस्ट का सारा खेल मॉक टेस्ट का ही है। वही आपकी जो आप क्या पढ़े हैं, कितनी आपकी क्षमता है, वही आपका वो पूरा डाटा देता है। और मॉक टेस्ट से ही तो अच्छा खासा इम्प्रूवमेंट बहुत अच्छा हो जाता है। जी।
अच्छा, एग्जाम कई आपने दिए हैं, सफलता भी आपको एक में मिली है। अभी कहीं जहां आप असफल हुए हैं, आपको क्या लगता है आपके अंदर क्या कमी है जिसको अभी आपको ठीक करने की ज़रूरत है?
सारा कमी हमको लगता है इंग्लिश की है <laughs> जो कुछ है। और क्योंकि जब भी असफल हुए इंग्लिश का, क्योंकि इक्कीस का मेंस हम दिए थे तो मैथ में मेरा लगभग एक सौ चौरासी नंबर बना हुआ था दो सौ में, इंग्लिश में सब खेल जो था डूब गया।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। मतलब इंग्लिश से भी आपकी दुश्मनी चल रही है।
दुश्मनी क्या चल रही हो जान लीजिए, मिल नहीं रहा हमको, बस खोज में बहुत लगे हुए हैं।
नहीं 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 नहीं, मेहनत कीजिए, निश्चित रूप से आपको दोस्ती हो जाएगी।
बस हाँ, मेहनत कर रहे हैं।
अच्छा ये बताइए, एग्जाम हॉल में पेशेंस, अब तो आपको टेक्निक पता हो गई पेपर सॉल्व करने की, कैसे पेपर सॉल्व किया जाता है, टाइमिंग क्या होनी चाहिए, क्या क्या आपने टेक्निक अपनाई और आप क्या आपको सजेशन देंगे सबको आप?
देखिए यहाँ पे अगर हम टेस्ट देते हैं तो हमको डर लगता है क्लास में या यहाँ पर, लेकिन एग्जाम हॉल में एकदम हम कूल रहते हैं, कोई वो नहीं रहता, आराम से बैठते हैं।
जी जी जी।
ये रहता है कि अभी मेरा एक घंटा है, इसी को आराम से हमको करना है। तो सबसे पहली बात तो आप जब भी एग्जाम देने जाइए, सेंटर पे बैठिए, तो आप एकदम अपने आप को जो भी कुछ किए हैं, जो भी क्या पढ़े हैं, वो सब आप वो हो जाइए, वहीं रोक दीजिए। आपको करना कितना अच्छा है ये आप वहाँ पर बैठिए और अच्छे से करिए उसको जितना हो पाए आपसे। जी।
ये बताइए टाइमिंग का क्या रोल रहा आपकी लाइफ में?
टाइमिंग का सबसे बड़ा रोल रहा।
टाइमिंग स्टडी में भी और एग्जाम हॉल में भी, पेपर सॉल्व करते हो, दोनों में आप डिफाइन कीजिए।
हाँ, स्टडी में बहुत अच्छा रोल है टाइमिंग का, तो क्योंकि आप अगर आपने जो टाइमिंग बनाया है, जैसे क्या पढ़ना है, हम ज़्यादातर टाइम टेबल अपना बनाते थे कि हमको क्या क्या कब कब पढ़ने हैं, तो ये चीज़ आपको एक लिमिट कर देता है कि हम इतना है, नहीं तो आप जो भी जब भी बैठ गए पढ़ने तो ये थोड़ा सा डिस्टर्बेंस रहता है। और टेस्ट का रहा बात, तो टेस्ट की तो आपको बहुत ही ज़रूरत है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी आप इधर उधर हो जाए, मैथ में थोड़ा ज़्यादा टाइम दे दिए तो आपका इंग्लिश पूरा ख़राब हो जाएगा। और जीएस भी अच्छे ल, पता लगा कि आपका मैथ एक दो क्वेश्चन चक्कर में जीएस के पांच क्वेश्चन अच्छे चले गए जो आपको आते होंगे, तो ये भी बहुत खास रोल रहा। और वैसे भी दिशा में टाइमिंग का सबसे बड़ा खेल हो गया, दो मिनट लेट हुई है क्लास से बाहर हो जाते हैं। <laughs> इसका तो सबसे अच्छा टाइमिंग के चक्कर में तो ये सही हो चुका है।
जी जी जी। ये टाइमिंग है हर प्रतियोगी छात्र के लिए, हर कंपटीटर के लिए एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है और टाइमिंग की अलग अलग एक्सप्लेन, उसको एक्सप्लेन किया जा सकता है अलग अलग तरीके से।
हम्म, जी। जी। जी।
एक सवाल और आपसे है कि ये बताइए कि सरकारी नौकरी सबको नहीं मिलेगी, पद बहुत सीमित होते जा रहे हैं, अब आने वाले समय में और भी सीमित प्राइवेट सेक्टर में सब कुछ जा रहा है, आप लोग बड़े लकी रहे नौकरी पा गए।
जी। जी जी।
उनके लिए सजेशन दीजिए कि जो लोग हतोत्साहित हो जाते हैं, होपलेस हो जाते हैं, उनके लिए आप क्या राय देंगे?
हम तो यही कहेंगे कि अगर आप पहली बात तो अगर ये तो सही बात है सबको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिल पाती है, लेकिन आप अपने आप को इतना बना लीजिए कि आप जहाँ भी अपना कदम रखिए वो चमक जाए। आप अगर बिजनेस भी कर रहे हैं तो बहुत अच्छा बिजनेस करिए। जैसे हमारे बड़े भैया हैं तो वो बिजनेस पढ़े नहीं ज़्यादा, वो अपना इंटर उंटर कर लिए हैं, लेकिन बिजनेस में उनका हाथ जो है एकदम गोल्डन है। अगर वो जहाँ भी बिजनेस शुरू करते बहुत अच्छा चमका। तो उसी तरीके से आप भी अगर कुछ भी करना चाहते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ सब कुछ जॉब सरकारी जॉब ही है, बहुत कुछ भी उसके आगे हैं, तो आप बिजनेस भी बहुत अच्छा कर सकते हैं और भी चीज़ें हैं। जॉब प्राइवेट जॉब में भी बहुत अच्छे लोग हैं, प्राइवेट जॉब में भी अच्छा खासा अपना बना चुके हैं। तो यही है कि आप बस जो करिए अच्छे से करिए। जी।
एक अंत में एक मैसेज दे दीजिए, वो सब के लिए मैसेज दीजिए, गार्जियन के लिए भी अब इंक्लूड कीजिए और जो प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी। जो लोग आज के समय में सबसे ज़्यादा हतोत्साहित गार्जियन का रोल बहुत ज़्यादा हो गया है आज के समय में, तो उनके लिए भी और अपने जो प्रतियोगी छात्र हैं दोनों के लिए एक मैसेज कन्वे कर दीजिए।
हाँ, तो ये जैसे अगर आप गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो एक चीज़ पहले डिसाइड कर लीजिए कि हमको समय लगेगा। तो ये फैमिली वालों को भी सोचना चाहिए और जो स्टूडेंट है उसको भी सोचना चाहिए कि फैमिली वाले पहली बात तो ये ना सोचे कि अगर हमारा बच्चा आज पढ़ने जा रहा है तो अब एक साल के अंदर उसका हो जाएगा। पहली बात ये अब दिमाग से निकाल, उसको समय दीजिए। आप दो साल, तीन साल, चार साल समय दीजिए कि हमारा बच्चा पहले तैयार हो। उसके बाद जो बच्चे हैं तो जो तैयारी करने वाले उनको ये कहेंगे कि अगर आप आप आ चुके हैं, मैदान में आ चुके हैं, तो अपने आप को योद्धा मानिए आप। फिर आप ये रिलेटेड रिलेशन के यहाँ जाना और ये सब चीज़, ये सब आपको छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि वो आपकी समय सीमित है। लोगों की निगाहें आपके ऊपर आ जाती हैं। जैसे आप कंपटीशन शुरू करते हैं लोगों की निगाहें आ जाती हैं, रिश्तेदार आपको देखने लगते हैं कि ये लड़का तैयारी कर रहा है, इसका कब होगा। आ, और कोई अब जब भी आप कोई रिजल्ट लगाते हैं स्टेटस पे, मान लीजिए आपका नहीं हुआ, तो सबसे पहले मैसेज क्या हुआ, तुम्हारा हुआ कि नहीं हुआ, तो वो सब भी बहुत मैटर करता है। तो समय के साथ आप अच्छे से जो है उसको देखते हुए आप तैयारी करिए।
आपने Ayodhya Darpan से बात की, इसलिए धन्यवाद आपको।
धन्यवाद सर।
ये हैं सुमित पाठक जी, इनका कहना है कि आप सबसे ज़्यादा आज के समय में गार्जियन को भी ज़रूरत है, उनको भी पेशेंस की ज़रूरत है, स्टूडेंट्स का पेशेंस तो वही है जो छात्र तैयारी कर रहा है, क्योंकि उसको किसी तरह से होपलेस न होने दें। ढेर सारी शुभकामना आपको। अगले वीडियो में फिर आपके बीच में आएंगे किसी प्रतियोगी छात्र के साथ। धन्यवाद। ओके।